नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सुजस सारांश की इस क्लास में। मैं हूं आपके साथ विपिन कुमार शर्मा और इस क्लास में हम पढ़ते हैं राजस्थान का करंट अफेयर्स, जिसका आधार होता है राजस्थान सरकार की सुजस पत्रिका। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। सबसे पहली जानकारी कि योजनाओं से हर वर्ग लाभान्वित, राज्य सरकार द्वारा जो संचालित विभिन्न योजनाएं हैं उनसे हर वर्ग को लाभ मिल रहा है। यहाँ है दो दिवसीय हल्दीघाटी युवा महोत्सव का शुभारंभ। ये दरअसल संभाग स्तरीय महोत्सव है एक, जिसमें कई तरह की प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाने वाला है। और ये प्रतियोगिताएं सामान्यतः किससे रिलेटेड हैं? लोक कलाएं, गायन, वादन, इनसे संबंधित इसमें प्रतियोगिताएं होने वाली हैं। और सीधी सी बात, अगर हल्दी घाटी की बात की जाए, कौन से संभाग में आएगा ये? उदयपुर संभाग में आयोजन होने वाला है ये। और उदयपुर संभाग में भी कहाँ? राजसमंद के अंदर नाथद्वारा में इसका आयोजन हो रहा है। अब अजमेर में एलिवेटेड रोड का लोकार्पण, इसमें राजसमंद में कई सारी विभिन्न विकास जो सौगात हैं, यानी कि कुछ योजनाओं की घोषणा भी मुख्यमंत्री द्वारा की गई। आगे यहाँ है पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी की दूरदृष्टि से संचार क्रांति आई और इसमें बताया गया क्या क्या इससे फायदे हुए हैं और स्टार्टअप के लिए 250 करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए। अगले पेज पर आप देख रहे हैं ये महंगाई राहत कैंप जो चल रहे हैं उसमें 10 योजनाएं राज्य सरकार की जिनसे पात्र व्यक्तियों को जोड़ा जा रहा है। ये 10 ऐसी योजनाएं हैं जिनसे कि सीधे सीधे आम जनता को महंगाई से राहत मिलती है, जैसे कि पाँच सौ रुपये में घरेलू गैस सिलेंडर, चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना, फ्री राशन यानी कि अन्नपूर्णा फूड पैकेट, साथ ही किसानों को 2000 यूनिट फ्री बिजली, 100 यूनिट फ्री बिजली प्रति माह सभी को ये है, और 1000 रुपये ये सामाजिक पेंशन योजना या सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना में न्यूनतम पेंशन राशि कितनी कर दी गई है, एक हजार रुपये प्रति माह। फिर चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा जिसमें कि पच्चीस लाख रुपए तक का अब बीमा कवर प्राप्त होगा। मनरेगा में 125 दिन का रोजगार, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना जिसमें भी 125 दिन का रोजगार कर दिया गया है। और मुख्यमंत्री कामधेनु पशु बीमा योजना, पहले ये केवल गायों के लिए थी, दुधारू गायों के लिए, अब इसमें भैंस को भी यानी दुधारू भैंस को भी शामिल किया गया है। और प्रति परिवार यानी कि एक पशुपालक के परिवार में अधिकतम दो पशुओं को ये बीमा कवर प्रदान किया जाएगा। आगे यहाँ कुछ लाभार्थी हैं, किसके लाभार्थी हैं ये? महंगाई राहत कैंप में जो आए सम्मिलित हुए और ऐसे पात्र व्यक्ति जिनको योजनाओं से जोड़ा गया यानी कि उनका पंजीकरण किया गया। पंजीकरण के बाद इन सभी को दिया जा रहा है मुख्यमंत्री गारंटी कार्ड। तो आप जो देख पा रहे हैं ये सभी उसी कार्ड की ही फोटो दिखाते हुए आपको नजर आ रहे हैं। तो अलग अलग जो योजना है दस, किसी को कितनी योजनाओं का लाभ मिला है, जैसे किसी को आठ, किसी को नौ, तो उन सब के बारे में यहाँ बताया गया है। अगले पेज पर जानकारी है सहकार मेले में ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल शुरू। तो जयपुर के जवाहर कला केंद्र में राष्ट्रीय सहकार मसाला मेला जो आयोजित किया जा रहा है उसी में अब यानी कि जवाहर कला केंद्र में ही और सहकार मेले में ही अब किसका आयोजन भी किया जा रहा है, ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल, यानी कि जो जैविक खाद्य पदार्थ हैं उनके बारे में जागरूकता लाने के लिए कार्यक्रम शुरू किया गया है। अगली जानकारी है, अनुसूचित जनजाति उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति की बकाया राशि जल्द ही प्रदान की जाएगी और महंगाई राहत शिविर में पक्षियों को भी राहत, कुछ घायल पक्षियों का यहाँ उपचार किया गया। खेल सुविधाओं के लिए 22 करोड़ रुपए का प्रस्ताव मंजूर। तो मुख्यमंत्री द्वारा जो बजट 2023-24 था, यानी कि नया बजट, उसमें घोषणा की गई थी स्पोर्ट्स के लिए अलग अलग तरह की योजनाओं की। अब उनको क्रियान्वित करने के लिए 22 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। यहाँ है बार काउंसिल ऑफ राजस्थान को आर्थिक सहायता दी गई, कितनी, 5 करोड़ रुपए की। सड़क कार्यों के लिए 3,525 करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए और 11 सड़क कार्यों के लिए 79 करोड़ रुपए स्वीकृत। तो यानी कि सामान्य सी जानकारियां। इसके बाद हमारा इंडेक्स, आज कौन कौन सी तीन मुख्य जानकारियां हैं। सबसे पहले तो है हल्दीघाटी युवा महोत्सव, उसके बाद ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल और लास्ट में उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना। शुरुआत सबसे पहले हल्दीघाटी युवा महोत्सव कहाँ आयोजित होने वाला है ये, तो राजसमंद के अंदर नाथद्वारा में। कब आयोजित होने वाला है, 5 और 6 मई 2023, यानी कि ये एक दो दिवसीय उत्सव है। ये एक संभाग स्तरीय प्रोग्राम है, यानी कि उदयपुर संभाग के जो व्यक्ति हैं वही इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उदयपुर संभाग के अंतर्गत ही राजसमंद के नाथद्वारा में इसका आयोजन किया जा रहा है। दो दिवसीय ये महोत्सव है 5 और 6 मई को, जिसका उद्देश्य क्या है कि राज्य की ऐसी लुप्त प्राय या दुर्लभ जो लोक कलाएं हैं उनकी संस्कृति को संरक्षण देना, संवर्धन देना और प्रोत्साहन देना। अब ये होगा कैसे, तो इसमें एक तरह से प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाएगा। अब ये प्रतियोगिताएं क्या-क्या होंगी, जैसे गायन से संबंधित अलग-अलग तरह की यहाँ जो गायन की कलाएं हैं प्रतियोगिताएं, जिसमें लोक कला लोक कलाकार पार्टिसिपेट कर सकते हैं गायन में, वादन में, अलग-अलग तरह के जो लोक वाद्य यंत्र हैं उनको लेकर प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाएगा। जैसे कि आयोजक इसका कौन-कौन होगा पहले ये देख लेते हैं। आयोजक होगा इसका राजस्थान युवा बोर्ड, युवा मामले एवं खेल विभाग राजस्थान, इसके तहत ही आता है राजस्थान युवा बोर्ड, और उदयपुर संभाग साथ के साथ राजसमंद का जिला प्रशासन, यानी कि ये तीनों मिलकर इसका आयोजन करने वाले हैं। आप देखते हैं इसका विवरण। तो ये एक संभाग स्तरीय कार्यक्रम है, यानी कि उदयपुर संभाग के युवा कलाकार इसमें भाग ले सकेंगे। अब इसमें क्या होगा, तो इसमें लोक कलाओं से संबंधित विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाएगा और कितनी आयु वर्ग के इसमें जो व्यक्ति हैं या प्रतिभागी हैं वो भाग ले सकते हैं, तो 15 से 29 वर्ष, अधिकतम आयु उनकी 29 वर्ष होनी चाहिए, न्यूनतम 15 वर्ष, 15 से 29 आयु वर्ग के व्यक्ति इसमें भाग ले सकेंगे। तभी महोत्सव का नाम क्या रखा गया है, हल्दीघाटी युवा महोत्सव।
फिर है ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल, जिसका उद्घाटन कब हुआ? 5 मई 2023 को। कहाँ हुआ? तो जयपुर के जवाहर कला केंद्र, जहां अभी अभी कुछ दिन पहले हमने ये भी पढ़ा, जहां क्या चल रहा है, राष्ट्रीय सहकार मसाला मेला अभी भी वो संचालित है। तो उसी के अंतर्गत या उसी प्रोग्राम के तहत अब उसमें एक और लॉन्च किया गया क्या, ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल। इसमें खास बात क्या है कि ये राजस्थान का अपनी तरह का पहला ऐसा उत्सव है, यानी कि ऑर्गेनिक फूड को बढ़ावा देने के लिए इस तरह का पहला उत्सव या पहला महोत्सव है। किस तरह का? ऑर्गेनिक फूड को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान का ये पहला ऑर्गेनिक फूड फेस्टिवल है, जो जयपुर के जवाहर कला केंद्र में 5 मई को शुरू किया गया है। उद्घाटनकर्ता कौन कर, आ, कौन रहे कार्यक्रम के? तो जो कृषि मंत्री राजस्थान सरकार में श्री लालचंद कटारिया। इसके बाद कि इसके जरूरत क्यों पड़ी, यानी कि राज्य सरकार ऐसे कार्यक्रमों का आयोजन क्यों कर रही है, तो इनका उद्देश्य है जैविक उत्पाद यानी कि ऑर्गेनिक फूड जो है उनके बारे में जागरूकता पैदा करना, साथ ही ये बताना कि इसके फायदे क्या-क्या हैं हेल्थ को लेकर भी। और इस मेले में ऐसे 50 स्टॉल लगाए गए हैं जहां जैविक फूड हैं, साथ ही रेडी टू ईट यानी कि ऐसे उत्पाद जो आप सीधे खा सकते हैं, यानी कि उनको बना के कुछ नया प्रोडक्ट बनाने की जरूरत नहीं है, वो रेडी टू ईट है, यानी कि आप केवल वहां से खरीद कर खा सकते हैं। तो ऐसे उत्पाद यहाँ बेचे जा रहे हैं। अगली जानकारी है उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना। ये जो योजना है मैट्रिक यानी कि टेंथ क्लास के बाद छात्रवृत्ति के लिए दी जाती है। कौन से विभाग द्वारा संचालित है योजना? तो राजस्थान सरकार के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग द्वारा योजना का संचालन किया जा रहा है। लाभार्थी कौन कौन से वर्ग के व्यक्ति हो सकते हैं? एससी, एसटी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और विशेष पिछड़ा वर्ग के जो व्यक्ति हैं या विद्यार्थी हैं वो इस योजना के तहत लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अब किस वर्ग के विद्यार्थियों की अधिकतम वार्षिक आय कितनी होनी चाहिए ताकि उनको इस योजना का लाभ मिल सके? तो एससी, एसटी और विशेष पिछड़ा वर्ग का अगर विद्यार्थी है तो उनके परिवार की अधिकतम वार्षिक आय ढाई लाख रुपए होनी चाहिए, तभी उन्हें इस योजना का लाभ मिल सकता है। अगर विद्यार्थी ओबीसी वर्ग से है तब ये जो सीमा है ये डेढ़ लाख रुपए होगी। ईडब्ल्यूएस से है अगर छात्र छात्रा तब उनकी वार्षिक परिवार आय की सीमा कितनी होनी चाहिए? एक लाख रुपए। और मुख्यमंत्री सर्वजन उच्च शिक्षा वर्ग से है तब तब उनकी अधिकतम वार्षिक आय होनी चाहिए पांच लाख रुपए, यानी कि यही कंडीशन होनी चाहिए, तभी इस योजना के तहत छात्रवृत्ति उनको दी जाएगी। कौन सी? उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना। इसके बाद है आज का अभ्यास प्रश्न कि हल्दीघाटी युवा महोत्सव का आयोजन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जा रहा है, यानी आयोजक पूछा है। ऑप्शन है आपके राजस्थान युवा बोर्ड, युवा मामले एवं खेल विभाग, जिला प्रशासन राजसमंद या उपर्युक्त सभी। तो क्या होगा इसका उत्तर वो आप बताएं कमेंट्स में।
इसके बाद दो छोटी छोटी जानकारियां उन लोगों के लिए। <clears throat> एक तो वो जो यूपीएससी सिविल सर्विसेज यानी जिसे आप शॉर्ट में क्या कहते हैं आईएएस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, और दूसरी जानकारी संबंधित है आरएएस एग्जाम से सब। तो जो लोग आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आईएएस परीक्षा के लिए, जिनको पहले दिल्ली जाना पड़ता था, अब अगर वो लोग kalam academy से जुड़ना चाहते हैं तो आपके सीकर सेंटर पर 16 मई को एक सेमिनार का आयोजन होगा और 17 मई से ये कोर्स शुरू किया जाएगा। किसके लिए? यूपीएससी की सिविल सर्विसेज एग्जाम यानी कि जिसको आप शॉर्ट में क्या कहते हैं इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन सर्विसेज आईएएस परीक्षा। दूसरी है आरएएस मेंस के लिए टेस्ट सीरीज जो कि ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड दोनों में शुरू होने वाली है। कब से? 28 मई से, जिसमें 30 टेस्ट होंगे, 11 माइनर, 4 मेजर, 4 फाइनल और 4 और 11 है हिंदी और इंग्लिश के लिए। हिंदी इंग्लिश जो आपका फोर्थ पेपर होता है उसके लिए अलग से टेस्ट रखे गए हैं। तो अगर आप दोनों में से किसी एक से या दोनों से जुड़ना चाहते हैं तो जो नंबर दिए गए हैं कॉन्टैक्ट नंबर, वहाँ संपर्क कर सकते हैं। यहाँ समाप्त होती है आज की क्लास। आप मिलते हैं कल अगली न्यूज के साथ अगली क्लास में। धन्यवाद।